अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome to Cric Reviewer show. आज के इस शो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि Multan Sultans versus Islamabad United का आज मैच हुआ। खैर आज तो दो मैच होने थे क्योंकि संडे को और, और मैंने ये नोटिस किया कि हर संडे को जब जब पीएसएल का के पीरियड में जब तक पीएसएल चल रहा है तो उसमें जो भी संडे आ रहा है उसमें दो दो मैचेस होंगे, अगला कराची और लाहौर के। खैर इस वाले मैच पे बात करते हैं, islamabad united Multan Sultans ने पहले बैटिंग करते हुए 191 रन्स का टारगेट दिया है। 191 रन्स का उनके लिए फिर भी थोड़ा कम टारगेट था क्योंकि जैसे उनका बैटिंग लाइनअप है आराम से 200 200 क्रॉस पे वो जाते हैं। और हमें पता था, मैंने पहले से ही बोल दिया था कि islamabad united की बॉलिंग लाइनअप जो है कराची किंग की तो खैर वीक बैटिंग थी, वीक नहीं कह सकते थे, फॉर्म में नहीं थी, बैटिंग अच्छी नहीं की, तभी वो 170 पे रोक लिया islamabad united की बॉलिंग लाइनअप ने, वरना यूनाइटेड की जो बॉलिंग लाइनअप है बहुत ज़्यादा वीक है। और आज जो वीक लिंक साबित हुए सबसे ज़्यादा यूनाइटेड के लिए Shadab Khan, the captain of United, मतलब इतना कोई बहुत ही अपनी लाइन और लेंथ खो गए थे, थोड़े साथ कंफ्यूज नजर आ रहे थे, पजल नजर आ रहे थे, अपनी लाइन और लेंथ खो गए थे। और जो मिलर ने असल टारगेट किया उनको, 3 सिक्सेस 1 4 हिट किया उनके जो थर्ड ओवर था, फिर उन्होंने उसके बाद ओवर कराया ही नहीं, उसके बाद वो आए नहीं, क्योंकि हालांकि एक विकेट भी ली थी उन्होंने इंपॉर्टेंट, लेकिन बस 42 रन दिए थे उन्होंने 3 ओवर्स। बाकी सबकी नॉर्मल बॉलिंग थी, सबसे अच्छी रुमान रईस थी और इकोनॉमिकली बॉलिंग करा रहे, सही इकोनॉमी से बॉलिंग करा रहे, ज़बरदस्त बॉलिंग करा रहे हैं। बाकी टॉम कुरन ने भी अच्छी बॉलिंग कराई, अच्छी रायली रोसो की जो इंपॉर्टेंट विकेट थी वो टॉम कुरन ने ली थी और अच्छी बॉलिंग कराई आज भी, क्योंकि टॉम कुरन भी फॉर्म में नहीं, उनकी बॉलिंग फॉर्म में नहीं है, वैसे बैटिंग अच्छी कर लेते हैं। लेकिन Multan Sultans की बॉलिंग से हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जायंट islamabad united की बैटिंग लाइनअप जिसमें Paul Stirling, Azam Khan, Colin Munro, Rassie van der Dussen, Shadab Khan, मतलब इनकी बैटिंग लाइनअप आठवें नौवें नंबर तक जाती है इनकी बैटिंग लाइनअप, वो तक 191 का टारगेट चेज नहीं कर पाए, क्योंकि islamabad united के लिए ये इजी टारगेट था, क्योंकि जैसे उनकी बैटिंग लाइनअप है उनको करना चाहिए था। मैं बोल रहा हूँ करना नहीं था, करना चाहिए था। जैसी उनकी बैटिंग लाइनअप है, जैसे वो जिस स्टाइल से वो स्टार्ट करते हैं, जिस स्टाइल से वो खेलते हैं, पावर प्ले कितना अच्छे से खेलते हैं, वैसे मिडिल में भी मतलब हिटिंग करते हैं, आखिरी में भी सही हिटिंग होती है, लेकिन वैसा नहीं दिखी आज, ऐसी निक में नहीं नजर आई islamabad united, क्योंकि Multan Sultans के सारे बॉलर सही फॉर्म में है। abbas afridi को देख लें, आज 4 विकेट्स ले ली 22 रन देकर 4 ओवर्स में। बाकी उसामा मीर भी बहुत ज़बरदस्त लेग स्पिन बॉलर्स हैं, बहुत अच्छे बॉलर हैं उसामा मीर, बहुत ज़बरदस्त जिसे कह सकते हैं बॉलिंग करा रहे हैं Multan Sultans की तरफ से। पहले कराची की टीम में थे, जब कराची की टीम में थे तब ये बिल्कुल भी नहीं चलते थे, ना फॉर्म थी इनकी, ना लाइन और लेंथ थी, ना स्पिन भी नहीं होता था उनसे, मतलब बहुत ज़्यादा अपने आप को इम्प्रूव किया और अब जाके 2-3 साल बाद आए हैं उसामा मीर अब टीम में, क्योंकि PSL 5 उनका लास्ट एडिशन था, PSL 6 PSL 7 में उनकी फॉर्म नहीं थी, नहीं किसी टीम ने पिक किया था, टीम ने पिक किया था I think so, लेकिन स्क्वाड में ही थे वो, उनको प्लेइंग इलेवन में नहीं खिलाया गया था। अब जाके मुल्तान सुल्तान ने इनको पिक किया और जो भी टीम प्लेयर कराची किंग्स की टीम से बाहर आते हैं उसकी किस्मत चमक जाती है मानो, क्योंकि लास्ट जो उनकी लास्ट जो उनकी फ्रेंचाइज थी जिसकी तरफ से खेले थे वो कराची किंग की थी, अब मुल्तान की तरफ से खेले और ज़बरदस्त बॉलिंग कराया। अब तक के सबसे बेस्ट लेग स्पिन बॉलर जा रहे हैं HBL PSL के और लीडिंग विकेट टेकर जो अब तक जा रहे हैं एहसानुल्लाह जा रहे हैं। एहसानुल्लाह ने आज भी बहुत ज़बरदस्त बॉलिंग कराई। क्या पेस आती है भाई और क्या लाइन और लेंथ। जब पेस और लाइन और लेंथ दोनों मिल जाती है तो बैट्समैन अपनी टांगे हिलाने के बेबस हो जाता है, अपना बल्ला हिलाने से बेबस हो जाता है, मतलब बैट नहीं हिला सकता अपना। अगर हम देखें बैट्समैन अगर सामने इतनी पेस के साथ बॉलिंग आ रही है, चलो मान ली अगर पेस के साथ बॉलिंग आ रही हो, लाइन और लेंथ सही नहीं हो तो कोई फायदा नहीं है आपकी बॉलिंग का। अगर आपकी थोड़ी कम पेस और लाइन और लेंथ ज़बरदस्त हो तो आपकी बहुत अच्छी बॉलिंग है बनिस्बत के जो ज़्यादा पेस से मारो और कम गलत लाइन और लेंथ पे मारो। और अब तो लाइन और लेंथ का ही खेल हो गया, वो पुराने ज़माने की क्रिकेट थी जिसमें पेस देखा जाता था, ग्रैंड मगरा, ब्रेटली, शोएब अख्तर। अब तो लाइन और लेंथ का पूरा खेल हो गया। लाइन और लेंथ सही नहीं होगी तो अब बेकार हो। जैसे हमने मोहम्मद हसनैन जो पेस निकालते हैं सही से लाइन और लेंथ नहीं नहीं कराते, लेकिन कल सही लाइन और लेंथ पे, परफेक्ट लाइन और लेंथ पे उन्होंने कराई बॉलिंग, लेकिन जाहिर सी बात है लेकिन उसको उनका फल भी मिला, उनको भी मिला और क्वेटा ग्लैडिएटर्स की टीम को भी मिला जो कराची किंग्स के अगेंस्ट जीत गई थी। इस मैच में खैर जब islamabad united की बैटिंग करने आई तो बिल्कुल बिल्कुल ही बिल्कुल बेकार स्टार्ट मिला islamabad united को। अगर हम देखें तो islamabad united पावर प्ले में 60 प्लस रन तो एटलीस्ट हिट करता है, या चलो 60 को हटा दो 50 या 55 मिनिमम तो करता ही करता है। लेकिन इस बार उनके पावर प्ले में थोड़े कम रन नजर आए बनिस्बत के जो अच्छा स्टार्ट देते हैं। लेकिन मुनरो ने और रैसी वेंडर ड्यूसन ने बहुत अच्छे से हैंडल किया और जब तक ये दोनों खड़े थे लग रहा था कि islamabad united को फिनिशिंग लाइन पर पहुंचा के छोड़ेंगे ये लोग, लेकिन फिर multan sultans में ऐसी बॉलिंग आई, abbas afridi, abbas afridi आए मिडिल में, क्या धड़ाधड़ बॉलिंग कराई, कॉलिन मुनरो को फारिग किया। फिर रैसे वेंडर ड्यूसन तो खैर आखिर तक खेलते रहे, फिर आजम खान भी गए, आजम खान भी आउट हो गए थे और फिर शदाम खान भी आउट हो गए थे, फहीम अशरफ भी आउट हो गए थे, बाकी सबके सबकी लाइन की लाइन लग गई थी और ऐसे 138 पे ऑल आउट हो गई थी पूरी टीम। सबने ऐसे पाँच दस पाँच दस पाँच दस रन बनाए, सिर्फ कॉलिन मुनरो ने और रैसी वेंडर ड्यूसन की कोई सपोर्टिंग पार्टनरशिप मिली जिस वजह से थोड़ी लिफ्ट हुई islamabad united, लेकिन उससे कोई फायदा नहीं हुआ क्योंकि मैच नहीं जीत पाया islamabad united. और वैसे वेंडर ड्यूसन खैर अनफॉर्चुनेटली अपनी 50 भी नहीं कंप्लीट कर पाया क्योंकि 49 पे ही आखिर में आउट हो गए थे। आखिरी में जब कॉलिन मुनरो आउट हुए तो 14 से प्लस का रन रेट हो गया था और किसी ने भी वैसे वेंडर ड्यूसन का इसके बाद साथ नहीं निभाया। यहाँ तक कि आजम खान ने थोड़ी कोशिश की करने की, थोड़ी अच्छे टच में नजर आए, लेकिन फिर से उन्होंने वही एंकरिंग करना शुरू कर दी, टुक टुक एंकरिंग, उनसे लग ही नहीं रहे थे शॉट, क्योंकि multan sultans सही परफेक्ट लाइन और लेंथ पे कराए थे उनको। उनकी जो स्ट्रेंथ है ऑफ साइड, मतलब थोड़ी शॉर्ट बॉल दें भाई, यहाँ तक सीने तक दें तो वो पुल शॉट खेलता है, उनका पुल शॉट बहुत स्ट्रांग है, कभी तो सिक्स चला जाता है, स्टेडियम से बाहर भी चला जाता है, उतनी ताकत से मारते हैं कभी कभार। तो खैर ये हुआ आज के मैच में, और multan sultans ये मैच फिर से जीत चुके हैं, बैक टू बैक थ्री विन हो चुकी है और वही सिनेरियो चल रहा है multan sultans के लिए। पहली बैटिंग करते हैं, 190 200 स्कोर बोर्ड पे लगाया, बाकी सारी जिम्मेदारी बॉलर्स पे छोड़ दी। लेकिन बॉलर्स खाली नहीं, muhammad rizwan की कैप्टनसी जो जबरदस्त है ना, वो मानना पड़ेगा भाई। जब कॉलिन मुनरो और रेसे वैंडर डुसन की पार्टनरशिप बहुत ज्यादा जम रही थी, तो उसामा मीर को ले आए बीच में से ताकि वो ब्रेक थ्रू निकाल के दे। और हमेशा से जब भी उसामा मीर को बीच में भेजा है multan sultans के कैप्टन muhammad rizwan ने, हमेशा ब्रेक थ्रू निकाल के दिया है उसामा मीर ने। और कॉलिन मुनरो की इंपॉर्टेंट विकेट जो आहिस्ता आहिस्ता सेट हो रहे थे, और वो अगर चल जाते, अगर वो आखिर तक सेट हो जाते, शुरू हो जाते, जब उनका जो पावर शो है वो शुरू हो जाता, तो फिर कोई भी नहीं रोक सकता था कॉलिन मुनरो को, islamabad united को इस फिनिशिंग लाइन पे पहुंचना और ये टू पॉइंट्स जो उन्होंने खोए हैं उसको हासिल करना। ये थी आज की वीडियो, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर फ्रेंड्स और हो जाओ और सब्सक्राइब करना, मैं बेल आइकन भी जरूर प्रेस करते हैं। अल्लाह हाफिज़।